Hello students, welcome to Mind Nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग हॉस्पिटल एंड क्लिनिकल फार्मेसी का नेक्स्ट चैप्टर drug distribution. तो drug distribution यहां पर हम लोग किसके अंदर देखेंगे? एक हॉस्पिटल के अंदर, ठीक है ना। तो यहां पर एक्चुअली जो हम लोग लर्न कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, वो बेसिकली क्या है, एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल, उसको लेकर के सारी बातें हो रही है। छोटे मोटे हॉस्पिटल जो होते हैं दस पंद्रह बेड के, दो तुम लोग अपने अगर आसपास देखते होगे छोटे मोटे हॉस्पिटल, वहां पर ये सारी चीजें नहीं हो पाती हैं। तो जब एक बहुत बड़े लेवल पे हॉस्पिटल होता है तो पूरा वहां पर हर एक चीज सिस्टमेटिक होती है, ठीक है ना। एक मेन फार्मेसी होती है, उस फार्मेसी से फिर क्या होता है, वार्ड्स होते हैं जहां पर पेशेंट एडमिट होते हैं, वहां दवाइयां पहुंचती हैं, वहां से फिर नर्सेस उनको दवाइयां देती हैं। या फिर क्या होगा, पेशेंट्स के जो अटेंडेंट्स होते हैं, जो पेशेंट के साथ लोग होते हैं, वो डॉक्टर के पर्चा लेकर के आएंगे, फार्मेसी में जाएंगे, वहां से दवाइयां लेकर के आएंगे, जैसा भी होगा, एक सारी चीजें सिस्टमेटिक होती हैं। तो वही ये चैप्टर है, ठीक है, कि एक हॉस्पिटल के अंदर दवाइयां किस तरीके से वितरित होती हैं, बांटी जाती हैं, बांटना मतलब डिस्ट्रीब्यूट की जाती हैं डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे, ठीक है ना। क्योंकि हम लोग फार्मासिस्ट हैं तो हमको इसका नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि अगर हम आगे जाके भविष्य में किसी हॉस्पिटल में काम करते हैं तो एक तरीका हमारे दिमाग में होना चाहिए कि आखिर वहां पे होता क्या क्या है, कैसे कैसे होता है। तो आओ यहाँ पर हम देख लें जरा, drug distribution में दो तरह के पेशेंट आते हैं। एक होता है In-patient. In-patient मतलब जो पेशेंट भर्ती हो गया है, हॉस्पिटल के अंदर मौजूद है, बेड पर है, ठीक है, एडमिट किया हुआ है। एक है Out Patient, बाहर से आता है, पर्चा बनवाता है, डॉक्टर दिखा के दिखाता है, घर चला जाता है। तो दो तरह के पेशेंट है। ये तो आउट, Out Patient तो बड़ा सिंपल है, इसमें कुछ करना ही नहीं है, है ना, इसका तो पता ही है, इसमें लिख सकते हो ड्रग क्या प्रोसेस होती है, पेशेंट आएगा, पर्चा बनाएगा, उसका नाम ये सब लिखा जाता है, डॉक्टर दिखाएगा, डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन लिख देगा, फिर फार्मेसी में जाएगा, वहां पे दवाई उसे दी जाएगी, फार्मेसी समझा देगा कैसे, और इस तरह से नॉर्मल Out Patient का तो लिख सकते हो। In-patient में हम लोग कुछ चीजें समझ ले जरा, ठीक है। तो कुछ मेथड है हमारे पास इनके अंदर, लेकिन हम थोड़ा सा इसको, क्योंकि अपने कोर्स में तो ऐसे चार पॉइंट लिख के दे दिया है, लेकिन हमको थोड़ा सा इसको सिस्टमेटिक वे में समझना पड़ेगा कि किस तरीके से दिमाग में सेट करना है। तो शुरुआत करते हैं अपने डेफिनेशन से, ठीक है। तो आ जाते हैं, डेफिनेशन क्या कहती है, drug distribution is defined as, drug distribution को कैसे डिफाइन करते हैं, फिजिकल ट्रांसफर। फिजिकल मतलब बाकायदा दवाई लेके जा रहे हैं, ऐसा नहीं कि हवाबाजी हो रही है, है ना। फिजिकल मतलब फिजिकली कोई चीज इधर से उधर जा रही है। Physical transfer of drugs from storage area, जहां पर वो स्टोर है वहां से in hospital to the patient's bed side. Ultimately जहां दवाइयां स्टोर है वहां से दवाइयां पहुंचाई जा रही हैं पेशेंट्स के बेड पर। हो गया drug distribution, ठीक है। This involves two types of drug distribution. इसके अंदर दो तरह के drug distribution होते हैं। They are in patient distribution और Out patient distribution. अब पेशेंट के बेड तक पहुंचाई जा रही है, जो पेशेंट दवा लेके घर चला गया वो भी जब बिस्तर पे बैठता है खाता है तब भी हम कह सकते हैं बिस्तर तक पहुँच गए उसके, और जो पेशेंट एडमिट है उसके तो बिस्तर तक पहुंचाई जा रही है, वो तो पहुंचाई जा रही है, ठीक है। तो In-patient और Out patient, Out patient में ज्यादा चीजें नहीं है करने के लिए, तो हम लोग पहले शुरुआत करेंगे In-patient से। In-patient क्या होता है? In patients are those patients, ये वो मरीज हैं, वो पेशेंट है हु रिक्वायर हॉस्पिटलाइजेशन, जिनको एडमिट होना पड़ेगा। हॉस्पिटलाइजेशन का मतलब एडमिट होना पड़ेगा, जो एडमिट हैं, that is get themselves admitted in the hospital, जिन्होंने अपने आप को हॉस्पिटल में एडमिट करा रखा है। स्टे there, वो वहाँ रुकते हैं for treatment till they are discharge, जब तक कि उनको डिस्चार्ज ना कर दिया जाए, उनको हम लोग कहते हैं in patient. There are four systems in general use. General तौर पर देखा जाए तो चार तरीके से हम लोग दवाइयों का डिस्पेंसिंग करते हैं इन पेशेंट्स में। जो लोग एडमिट हैं उनमें चार तरीके फॉलो किए जाते हैं। They may be classified as follows, उनको हम इस तरीके से क्लासिफाई कर सकते हैं। इंडिविजुअल प्रिस्क्रिप्शन ऑर्डर, देखो नाम में बात छुपी हुई है, इंडिविजुअल, एक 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 को पर्चा मिल गया जो एडमिट है, वहाँ से वो पर्चा उसका कोई जो साथ में है रुका हुआ है वो लेके जाएगा, पर्चा दिखाएगा, चाहे हॉस्पिटल की फार्मेसी से ले ले, चाहे कहीं बाहर की फार्मेसी से ले ले, दवा लेकर के आ जाएगा, ठीक है। सिंपल एक लाइन समझने के लिए। कंप्लीट फ्लोर स्टॉक सिस्टम, ठीक है, या हम इसको सिंपली कह सकते हैं इतना फ्लोर स्टॉक सिस्टम अपने जो कोर्स में लिखा हुआ है, मतलब कि जहाँ जहाँ पर, अ, एडमिट कर रखे हैं, वार्ड बने हुए हैं, वार्ड बोलते हैं ना, जहाँ जहाँ हॉस्पिटल में लोग एडमिट हैं, वहीं पे बगल में एक छोटी छोटी फार्मेसी खोल दी गई है। Combination of individual and floor stock system, इन दोनों का combination. And unit dose system, unit dose मतलब जितनी खुराक चाहिए, दस गोलियाँ बोली हैं, पाँच गोलियाँ बोली हैं, वही पाँच गोलियाँ लेके आ गए और दे दी, ठीक है। अच्छा, इंडिविजुअल में क्या होता है, डॉक्टर बोलता है ठीक है ये सारी दवाइयाँ ले आओ, इसके चार पत्ते, इसके दस पत्ते ले आओ, फिर जो बच जाएगी बाद में वापस होती रहेगी, ठीक है ना। वो एक कॉन्सेप्ट है यूनिट डोज, और इसमें अगर डिफरेंस देखोगे तो ये डिफरेंस क्रिएट होता है। अब बेसिकली हमें हम अपने कोर्स में मेंशन किया है एडवांटेज और डिसएडवांटेज, लेकिन लास्ट ईयर का अगर हम लोग पैटर्न देखें तो कुछ स्टेट्स में चीजें थोड़ी सी दाएँ बाएँ से भी पूछी गई हैं, मतलब हट के भी पूछी गई हैं, तो हम लोग थोड़ा सा चीजों को थोड़ा सा दाएँ बाएँ लेके भी चलेंगे ताकि चीजें सारी कवर अप हो जाएँ, ठीक है ना। तो एडवांटेज और डिसएडवांटेज के अलावा भी थोड़ी बहुत हम इधर उधर की चीजें पढ़ेंगे, मतलब इसी से मिलती जुलती इसके आसपास ही रहेंगी, ज्यादा दूर नहीं जाएँगे। इंडिविजुअल प्रिस्क्रिप्शन ऑर्डर की बात करें, it is type of drug distribution system wherein, जिसमें ये एक प्रकार का drug distribution सिस्टम है जिसमें फिजिशियन राइट्स द, फिजिशियन मतलब डॉक्टर लिखता है प्रिस्क्रिप्शन किसी इंसान के लिए, फॉर इंडिविजुअल पेशेंट के लिए, who obtain the prescribe drug, जो ऑब्टेन करता है, लाता है या पाता है प्रिस्क्राइब ड्रग को, जो ड्रग प्रिस्क्राइब की गई है, फ्रॉम एनी मेडिकल स्टोर और हॉस्पिटल डिस्पेंसरी।
किसी भी मेडिकल स्टोर से या हॉस्पिटल डिस्पेंसरी से बाय पेइंग ऑन चार्ज, अपने खुद के खर्चे पे, ठीक है ना, ये लाइन नहीं आएगी तो सेटिंग में थोड़ा गड़बड़ हो जाता है। बात समझ में आई? तो इंडिविजुअल प्रिस्क्रिप्शन ऑर्डर क्या है, जहां पर एक डॉक्टर पर्चा लिख देगा, उसके बाद वो जो पेशेंट है वो चाहे तो हॉस्पिटल की फार्मेसी से ले ले या कहीं बाहर से ले ले जाकर के, हो गया उसका काम, ठीक है। This system is generally used by the small and private hospital. यही सिस्टम तुम लोग देखते होगे आजकल, जो तुम्हारे आसपास छोटे मोटे हॉस्पिटल खुले हुए हैं उनमें ये सिस्टम चलता है। Because of the reduced man power, इससे क्या होता है कि दवाइयों को लाने ले जाने के लिए जो एक इंसान चाहिए उसकी जरूरत खत्म हो गई, तो मैन पावर कम लगेगा हमारा, ठीक है। And desirability for individualised service, और कहाँ जहां जहां पे जरूरत है कि हाँ पेशेंट के ही जो साथ हम साथी संगी आए हैं वही लोग जाकर के पेशेंट की दवाई ववाई लेके आए करें, हम उसका देखभाल मतलब वो चीज़ नहीं करेंगे। ऐसी जहां जहां पे नीड है वहां वहां पर भी क्या होता है, इंडिविजुअल प्रिस्क्रिप्शन ऑर्डर वाला सिस्टम चलता है। क्लियर है? एडवांटेज क्या है? Less number of staff, staff कम चाहिए होगा, ऑब्वियसली बात है। All medication order are directly reviewed by pharmacist. अच्छा, ऐसे केस में क्या होता है, पर्चा सीधा फार्मासिस्ट के पास जाता है। फार्मासिस्ट जो बैठा होगा फार्मेसी में वो सीधा देख लेगा, अच्छा फार्मासिस्ट नजर में जाती है, अच्छा ये बीमारी है, और मेंशन रहती है पर्चे के ऊपर बीमारी क्या है और उससे रिलेटेड जो ड्रग है उनको वो एक बार क्या कर सकता है, एनालाइज कर सकता है, ठीक है ना, कि हाँ दवाइयाँ सही हैं कि नहीं है, किस हिसाब की है वगैरह वगैरह। यानी कि एक बार फार्मासिस्ट की नज़र में चली जाती हैं दवाइयाँ, जो कि अच्छा होता है। It provides the interaction of pharmacist, doctor, nurse and the patient. अब इस तरीके से पेशेंट, डॉक्टर, नर्स सबका आपस में क्या है, तालमेल हो गया एक तरह से, इस तरह के मेथड में, जो कि काफी अच्छी बात होती है। It provide clear control of inventory. यहां से क्या है, इन्वेंट्री का कंट्रोल क्लियर, क्लियर कट रहता है। जो पर्चे पे दवाइयां लिखी होती हैं वही दवाइयां निकलती हैं, बाकी दवाइयां नहीं निकलेंगी, मतलब एक साथ बल्क में नहीं निकलेगा कुछ भी, जितनी दवाइयां मेंशन है केवल वही बाहर निकल रही हैं। बात समझ में आ रही है? तो इन्वेंट्री पे हमारा कंट्रोल रहता है, ठीक है, कि कितनी जा रही है कितनी आ रही है, वो सब टाइम पर उसका अपडेट चलता रहता है। डिसएडवांटेज क्या है? There may be possible delay in obtaining the required medication. भाई अब पर्चा लिख दिया डॉक्टर ने, अब मान लो पेशेंट के साथ कोई कभी कोई है कभी कोई नहीं है, कोई डिस्पेंसरी खुली है पास में, हॉस्पिटल की मान लो फार्मेसी नहीं है, कहीं बाहर जाना पड़ रहा है डिस्पेंसरी, कोई बहुत दूर डिस्पेंसरी है, तो ऐसे केस में मेडिकेशन लाने में देरी हो सकती है, ठीक है। Increase the cost of the patient, patient के कॉस्ट पे बढ़ सकता है। इसमें कॉस्ट में कई तरीके से बढ़ता है, कॉस्ट में कैसे कैसे बढ़ सकता है। पहला तरीका कॉस्ट में बढ़ने का कि यहाँ पे डॉक्टर ऐसी दवाइयां लिख देगा जहाँ पे एक रहता है ना करके कि काफी हैवी कॉस्टली दवाइयां लिख सकता है, क्योंकि अब वो कहीं से भी जाके ला सकता है, जरूरी नहीं कि हॉस्पिटल की फार्मेसी में हो, ठीक है ना। अगर कोई मेडिकल स्टोर दूर है तो उस केस में क्या होगा, उसको अपना कन्विंस करके वहां जाना पड़ेगा, वो उसका कॉस्टली बैठेगा। बात समझ में आई? तो इस तरीके से थोड़ा सा ये पेशेंट की जेब पर भारी बैठता है। बात समझ में आ रही है? तो नेक्स्ट अब अपने पास आ जाता है कंप्लीट फ्लोर स्टॉक सिस्टम, यानी कि पूरी तरीके से फ्लोर स्टॉक सिस्टम, या हम सिंपल इसको कह सकते हैं, अगर कंप्लीट वर्ड को आगे से हटा दें, फ्लोर स्टॉक सिस्टम। फ्लोर मतलब जिस मंजिल पर वार्ड है उसी फ्लोर में जाकर के अपना स्टॉक कर रखा हम लोगों ने। सिंपल सी बात हो गई यहाँ पर। तो अब यहाँ पर क्या हमारे पास मेन फार्मेसी कहीं ना कहीं हट जाती है। आओ देखते हैं। Drugs are stored at the nursing station, जहां जहां पे नर्सिंग स्टेशन, नर्सेस जहां रहती हैं, जहां से नर्सेस और पेशेंट, तो नर्सेस के पास में ही क्या रहता है, जहां नर्सेस रहती हैं, देखभाल मतलब देखभाल करती है ना पेशेंट की, उसी के बगल में एक छोटी सी फार्मेसी टाइप रहती है, एक तरह से हम कह सकते हैं। And are administered by a nurse according to the chart order of the physician. अब क्या सारी दवाइयां, छोटा सा मान लो एक बड़ा सा कमरा, यहाँ पे आठ दस पेशेंट एडमिट है, इसी में बगल में एक छोटा सा छोटा सा कमरा होगा जिसके अंदर सारी दवाइयां होंगी। हर एक पेशेंट के बेड पर डॉक्टर का लिखा हुआ पर्चा रहता है, चार्ट रहता है, जो पेशेंट एडमिट है उसको देख देख के जो नर्स होती है दवाइयां प्रिस्क्राइब मतलब देती रहती है, प्रिस्क्राइब नहीं करती, देती रहती है पेशेंट्स को। Drugs on the nursing station are known as floor stock drugs. जो ड्रग्स नर्सिंग स्टेशन के पास मौजूद है उसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, फ्लोर स्टॉक ड्रग्स बोल देते हैं। Only commonly used drugs are stock on the floor. Generally क्या होता है, कॉमन यूज की होती है, सर्दी खांसी जुकाम बुखार, ठीक है ना, वो जनरली वहां पे स्टॉक रहती हैं। बहुत ही रेयर यूज होने वाली या बहुत जो बिल्कुल ही डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे ही दी जाएगी ऐसी दवाइयां वहां पे कम रहेंगी। एडवांटेज क्या है, the drugs are readily available for administration. भाई इसी वार्ड में पेशेंट है, यही बगल में दवाई है, तुरंत चाहिए तुरंत मिल जाएगी, तो रेडीली अवेलेबल है। मिनिमम रिटर्न ऑफ ड्रग, अब क्या उसको जो दिक्कत है तुरंत यहाँ से दी यहाँ से ले ली, अब वापस करने की जिम्मेदारी नहीं है। तो यहाँ पर एक तरह से हम कह सकते हैं अब जितनी जरूरत है नर्स उतनी जाकर के उसको देगी, तो वहां से रिटर्न करने की कोई गुंजाइश नहीं बचेगी। Reduced in patient prescription order, in patient का प्रिस्क्रिप्शन ऑर्डर रिड्यूस हो जाएगा, यानी डायरेक्ट फार्मेसी पर प्रिस्क्रिप्शन ऑर्डर नहीं जाएंगे सारे के सारे, यहीं से नर्स काफी हद तक सारे प्रिस्क्रिप्शन ऑर्डर जो रहेंगे नर्स यहां से अपना निपटारा कर देगी। Reduction in number of pharmacy personnel required, अब फार्मेसी में बहुत ज्यादा लोगों की जरूरत नहीं है, है ना। फार्मेसी में पहले क्या, अगर मान लो सीधा पर्चा फार्मेसी में आया तो एक बंदा दवाइयां निकाल रहा है, एक पर्चा बंदा बिल बना रहा है, एक बंदा समझा रहा है, कई सारे लोग चाहिए। अब ये सारा काम काफी हद तक क्या होगा, फार्मेसी ने दवाइयां पहुंचा दी, फ्लोर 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 पे जाके स्टॉक करवा दी मेन मेन दवाइयां, तो सीधे वहां से पेशेंट के पास दवाइयां पहुंच, पहुंचती रहती हैं। तो इस प्रकार क्या है, फार्मेसी में लोगों की जरूरत फिर कम पड़ती है। डिसएडवांटेज क्या है, increase in chance of medication error. क्यों? क्योंकि वहां पे जब जो पर्चा है नर्स ने सीधा लिया वहां से दे दिया, अब नर्स का काम नर्सिंग का है, फार्मासिस्ट का काम दवाइयों का है, डिफरेंस है। तो दवाइयों का जो समाधान है वो फार्मासिस्ट के पास मिलेगा, क्योंकि अब नर्स ने जो लिखा है दे दिया खटाक से, तो फार्मासिस्ट क्या है एक बार देख सकता है कि अरे ये तो मिसमैच हो रहा है, अरे ये तो गड़बड़ है, कुछ गड़बड़ लग रहा है यहाँ पर, वो एक बार को रिव्यू कर सकता है, लेकिन नर्स ऐसा नहीं कर पाएंगी, ठीक है। तो <clears throat> ये होता है मेडिकेशन एरर के चांस बढ़ जाते हैं क्योंकि वहां पे फार्मासिस्ट मौजूद नहीं होता है प्रिस्क्रिप्शन को देखने के लिए, रिव्यू करने के लिए।
इंक्रीज इन ड्रग इन्वेंट्री, अब ड्रग इन्वेंट्री बढ़ जाएगी, क्यों? काफी सारा स्टॉक हो रखा है फ्लोर में और नीचे से फिर खाली है तो नीचे भी स्टॉक करना पड़ेगा, तो डबल डबल जगह स्टॉक होने लगता है, तो इन्वेंट्री बढ़ जाती है कहीं ना कहीं। इन्वेंट्री समझते हो ना क्या होती है? Good. Increase chances of drug deterioration due to lack of proper storage facility. हो सकता है जहां पर, अ, फ्लोर पे जहां पे स्टोर कर रहे हो वहां प्रॉपर फैसिलिटी ना हो, तो ड्रग के डिटोरिएट होने के, खराब होने के चांस बढ़ जाएंगे। Increase workload on nurse, nurse के ऊपर वर्कलोड बढ़ जाता है। फार्मेसी का हटके कहां आ गया? नर्स के ऊपर आ गया। क्लियर है नाउ? अब देखो एडवांटेज, एडवांटेज यहां खत्म हो गया, लेकिन अब जरा बात करें floor stock drug can be categorize as follows. Floor stock को हम लोग ना दो तरीके से कैटेगराइज करते हैं, चार्ज फ्लोर स्टॉक ड्रग और नॉन चार्ज। चार्ज का मतलब है ऐसी दवाइयां जिनका कि जब नर्स पेशेंट को देगी तुरंत पेमेंट भी करेगी, मतलब पेशेंट है वो तुरंत पेमेंट करेगा। जब पेशेंट पेमेंट करता रहता है साथ के साथ तो आगे लगा देते हैं चार्ज, चार्ज दे रहा है उसका। जब नहीं पे, पेमेंट करना है तो नॉन चार्ज, सिंपल सा समझ लो, ठीक है। पढ़े आगे, तो dispensing of charge floor stock drug क्या है यहाँ पे देख लें, ये थोड़ा सा कभी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आता है काफी सारा, ठीक है। These are drugs for which patient is charge for every single dose. हर एक डोज के लिए जो भी डोज जाएगी उसके लिए पेशेंट को पैसे देने पड़ेंगे, आ, ठीक है। नेक्स्ट है selection of these drug is made by PTC. अब कौन से ऐसी ड्रग्स हैं जिसके लिए पैसे देने ही पड़ेंगे? तो अब आप लोग पूछ रहे हो सर क्या मतलब सारी दवाइयों के पैसे नहीं देने पड़ते हैं? कुछ दवाइयां बड़ी कॉमन होती है, बड़ी सस्ती होती हैं, सर्दी खांसी जुकाम बुखार की जो पचास पैसे एक एक रुपए की पड़ती है हॉस्पिटल्स को, वो दवाइयां ऐसे डिस्ट्रीब्यूट कर दी जाती है। प्लस अगर, अ, पेशेंट एडमिट होता है तो उसी में सौ पचास रुपए एक्स्ट्रा जोड़ करके तो एक कंबाइन कर देते हैं वो कि हाँ बेड चार्ज है, बेड चार्ज को पाँच सौ की जगह छह सौ कर दो, छोटी मोटी दवाइयाँ फ्री कर दी जाएंगी, ठीक है ना। वैसे तो फ्री कुछ भी नहीं है, लेकिन उस दवाइयों का चार्ज उसके बिल में नहीं, दवाइयों का जो बिल बनता है उस बिल में दवाइयों का चार्ज, कुछ दवाइयों के चार्ज नहीं जोड़े जाते हैं, उनको हम बोलते हैं नॉन चार्ज। और जिन दवाइयों का बिल, आ, चार्ज बिल में जोड़ दिया जाएगा that is called charge. Clear है? ओके। तो कौन सी दवाइयां चार्ज करी जाएंगी ये pharmacy and therapeutic committee decide करेगी। Charge floor stock drugs are stored at various nursing station, अलग अलग नर्सिंग स्टेशन जो बने हुए हैं हर जगह इनको स्टोर किया जाता है। An envelope is used to dispense such drug, एक एनवलप इस्तेमाल किया जाता है। अब एनवलप क्या होता है? एनवलप ऐसा समझ लो कि एक लिफाफा रहेगा, उसके अंदर दवाइयां रहेंगी, उसके ऊपर किस कमरा, कौन से कमरे में और पेशेंट का नाम वो लिख दिया जाता है, उसके अंदर दवाइयां रहती हैं सारी की सारी, ठीक है ना। जो ये चार्ज दवाइयां होती हैं थोड़ी सी स्पेशल होती है। मान लो एक पेशेंट आया, थोड़ा क्रिटिकल है, अब डॉक्टर को पता है कि इसकी जो कंडीशन है उसके हिसाब से ये तमाम दवाइयां इस्तेमाल इसके ऊपर कभी इस्तेमाल करने की जरूरत पड़ सकती है, तो एक लिस्ट बन जाती है, वो दवाइयां पैकेट होकर के ऊपर आ जाती हैं। जो जो दवाइयां इस्तेमाल होती रहती हैं वो नर्स उसको देती रहेगी और उसकी लिस्ट बनती रहती है, फिर वो नीचे पहुंचाती जाती है कि ये दवाइयां इस्तेमाल की गई हैं पेशेंट के द्वारा, और फिर उसका बिल बन जाता है। तो देखो यही है envelope method. Envelope is carrier of the drug, envelope carrier है ड्रग का, उसके अंदर दवाइयां भरी जाती हैं।
Name, quantity of drug and patient name, कितनी क्वांटिटी, नाम और पेशेंट का नाम लिख दिया जाता है और एनवलप भेज दिया जाता है, ठीक है। Nurse dispense from this envelope, इस एनवलप से नर्स दवाइयाँ देगी पेशेंट को अगर प्रिस्क्राइब की जाएगी फिजिशियन के द्वारा। अगर डॉक्टर कहेगा हाँ ठीक है ये दवाइयाँ हैं इनको चलाओ, उसी लिफाफे से निकालेगी और दे देगी। Envelope is sent back to the pharmacy and charges applied accordingly. फिर जब मान लो डिस्चार्ज होने की बारी आई है, मान लो इन्वलप के अंदर दस पत्ते थे किसी दवाई के, फिर वो इन्वलप पे लिख करके पूरा भेज दिया जाता है नीचे इन्वलप का। दस पत्ते थे, अब देखा चार ही पत्ते बचे हैं, यानी कि छह पत्ते इस्तेमाल हो गए, तो वो फिर बिल उसके, मतलब वो जो दवाइयों का बिल है उसके पेशेंट के बिल में फिर ऐड कर दिया जाएगा, ठीक है ना। तो इससे क्या रहता है कि पेशेंट की तरफ से भागदौड़ खत्म हो रहती है एक तरह से, ठीक है। Now dispensing non charge floor stock drug, these are medicaments placed at the nursing station for the use of all patient on the floor. जितने भी पेशेंट है उनको सब में जब इस्तेमाल होती है तो कॉमन, एक कॉमन दवाइयाँ रहती हैं, कुछ खास एंटीबायोटिक वगैरह रहती है जो दी जाती है ताकि बीमारी ना लगे, तो सब लोग इस्तेमाल करते हैं। ये स्पेशली, स्पेशल दवाइयाँ होती हैं जो उसी पेशेंट के लिए होती हैं खासकर। There shall be no direct charge from the patient account. यहां पर डायरेक्ट चार्ज नहीं होता उसका, मैंने कहा ना या तो कहीं और बेड में इंक्लूड कर देंगे तो उसके लिए फ्री रहती है एक तरह से। These medicine are dispensed by drug basket method and mobile dispensing method. तो ये दवाइयां जो डिस्पेंस की जाती है उसके तरीके अलग हैं, उसका तरीका है ड्रग बास्केट मेथड और मोबाइल डिस्पेंसिंग मेथड। यहां पे तुम्हारा एक वन मार्क्स क्वेश्चन बेटा बन रहा है कि बताओ, इसीलिए मैंने इसको करवाया, एनवलप मेथड किसका है? तो एनवलप मेथड किसके अंदर आ गया? चार्ज वाले के अंदर जिसमें पैसा लिया जाता है। और ड्रग बास्केट मेथड और मोबाइल डिस्पेंसिंग मेथड किसमें है? Non charge floor stock drug वाले में उसके तरीके में आ गया। क्लियर है? अभी हम ड्रग बास्केट और मोबाइल डिस्पेंसिंग को भी देखने जा रहे हैं क्योंकि ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पार्ट है। मैंने बताया ना कुछ स्टेट्स में क्या है क्वेश्चंस, अब है तो इसी से लिंक अप ये तो आता है क्वेश्चन, कुछ स्टेट्स में आए हैं लास्ट ईयर, तो उसको हम लेकर के चल रहे हैं, ठीक है। अब देखो ड्रग बास्केट मेथड क्या है। यहां पे सिंपल सा एक फंडा क्या रहेगा, this method is very commonly used in the hospital, आमतौर पे इस्तेमाल होता है। क्या हो रहा है, द नाइट ड्यूटी नर्स, जो जिसके नाइट ड्यूटी होती है वो क्या करेगी, क्योंकि नाइट का समय होता है, स्टाफ भी थोड़ा कम होता है, तो जनरली चेकिंग रात में होती है, वैसे किसी भी टाइम कर लो। Night duty nurse checks the drug stock against the master list given by the pharmacy. अब फ्लोर स्टॉक है, वहां पे इतना स्टॉक होना चाहिए, लिस्ट लगी हुई है कि हाँ भैया देख लो ये लिस्ट लगी है इस कमरे में, इस, तुम्हारे पास जो फ्लोर पे जो थोड़ा छोटा सा भंडारण है, कमरा है, नर्स चेक करेगी कि जो मेरे पास मास्टर लिस्ट है क्या उसके हिसाब से सारी दवाइयां मेरे पास स्टॉक में है। ओके, चेक कर लिया उसने। The nurse puts a check mark, वो चेक मार्क लगा दी जाएगी on the number needed for each drug. मान लो किसी के दस पत्ते होने चाहिए, किसी के दो ही पत्ते बचे हैं, तो टिक मार के आगे आठ लिख देगी। एक लिस्ट बना, मतलब टिक करती जा रही है, लिस्ट बनाती जा रही है। Each drug on the requisition जिसकी रिक्वायर्ड है for the floor stock supplies. Then the duty nurse put the empty bottles.
कुछ बोतलें जो खाली हो गई दवाइयों की, उसको क्या करेगी, bottles and container along with the requisition slip in the basket. एक जो बास्केट होती है अलग से, उसमें वो स्लिप रख देगी और खाली बोतलें रख देगी। तो अब बास्केट आ गया, खाली बोतलें आ गई, तो बास्केट वाला, यहाँ बास्केट वर्ड आता है, बास्केट मतलब टोकरी सी होती है, प्लास्टिक की टोकरी होती है, उसको बास्केट बोल देते हैं यहाँ पर, ठीक है। This basket is sent to the pharmacy staff, फिर ये बास्केट फार्मेसी स्टाफ के पास भेज दिया जाता है, ठीक है ना। Which collect this drug basket, वो इसको कलेक्ट करेगा, उसमें देखेगा अच्छा ये सब दवाइयाँ कम हैं, ये बोतलें आई हैं खाली खाली, उसको भर देगा वो, ठीक है ना। This basket is sent to the pharmacy staff which collect this drug basket and dispatch each requisition slip accordingly. और हर एक जो रिक्विजिशन स्लिप आई है, रिक्वेस्ट आई है स्लिप में, उसको अकॉर्डिंगली डिस्पैच करेगा, दवाइयों को भरेगा उसके अंदर। Finally the basket is delivered to the floor, और फिर उसको वापस से फ्लोर पे भेज दिया जाता है। सिंपल है ना, तुम लोग बच्चे को यार ये तो क्या है, ये तो कोई भी, कोई भी कर लेगा। <laughs> यस, बस तरीका है साइंटिफिक में इसकी। अब देखो यही चीजें जो हमारे आसपास चीजें होती हैं वही साइंस है, तो तरीका है, साइंटिफिक मेथड है, यूज हो रहा है, ठीक है ना, हमको पढ़ना है बस। मोबाइल डिस्पेंसिंग यूनिट, ये थोड़ा सा इससे अलग है। इसमें क्या होता है, it is a stainless steel specially designed cupboard और ट्रॉली, एक ट्रॉली नुमा होती है बड़ी सी, जिसे हम रोल करके चल सकते हैं, तो ये मोबाइल हो गई। With facility to carry all sizes of container, इसके अंदर लगभग हर एक साइज के कंटेनर आ सकते हैं, ठीक है। In this system the night duty nurse need to check the drug stock, ठीक है, नाइट ड्यूटी नर्स या कोई भी इसमें चेक करेगा। The pharmacy inspect the drug cabinet and refill empty container. Pharmacy क्या करेगी, इंस्पेक्ट करेगी ड्रग कैबिनेट को और रिफिल कर देगी एम्प्टी कंटेनर को। सेम चीज है, बस यहाँ पर क्या हो गया, ट्रॉली खिसका, हम उसको खिसका सकते हैं। The carbon copy of requisition for floor stock supplier is left on pavilion. Carbon copy of जो रिक्वेस्ट कौन कौन सी दवाइयां चाहिए उसकी एक कार्बन कॉपी पेविलियन, उस, आ, पेविलियन यानी कि उस कंटेनर में छोड़ दी जाएगी, ठीक है ना। एज रिकॉर्ड के तौर पर ऑफ डिलीवरी, कि डिलीवरी टाइम पर वो वापस से जो उसने रिक्वेस्ट भेजी थी वापस चेक करेगी कि क्या वापस सारा डिलीवरी आ गई मेरे पास। Original is return to the pharmacy, और जो ओरिजिनल होती है वो वापस से फार्मेसी को भेज दी जाती है। सिंपल है, वही चीज़ है, बस यहाँ पर क्या हम चीज़ों को मूव करा रहे हैं, है ना, मूव करा के घूम रहे हैं पूरे हॉस्पिटल में। <laughs> आ जाओ, अब देखो difference between charge and non charge floor, floor stock system, क्या क्या डिफरेंस है। The charges of drugs are made, यहां पर क्या है, charges are made in the patient's account, patient का जो अकाउंट होता है, बिल होता है, उसमें चार्ज लगाए जाते हैं। Charges of drugs are not made, यहां पे चार्जेस नहीं लिया जाता है इन ड्रग्स का। Every dose of the drug administered, जो भी दवा डोज उसको दी जाती है, पेशेंट्स आर चार्ज, उस हर एक डोज का चार्ज उससे लिया जाता है। This, uh, this system charges are made indirectly to the patient, indirectly मैंने कहा सस्ती मद्दी होती है तो बेड में जोड़ दिया, कहीं और जोड़ दिया, मतलब दवाई के रूप में नहीं जोड़ते हैं। These drugs are expensive and rarely used, है ना, एक्सपेंसिव क्योंकि कुछ स्पेशल कैटेगरी के पेशेंट आया तो उसी के लिए इस्तेमाल होगी और रेयरली यूज होंगी, ठीक है। These drugs are cheap, सस्ती होती है, mostly use tablet and capsule.
कैप्सूल, स्पेलिंग गलत होगी, ठीक है। ये जनरली सस्ती होती हैं और आमतौर पे इस्तेमाल होने वाले टैबलेट और कैप्सूल होते हैं। This drug list is not pre determined, ये पहले प्री डिटरमाइंड नहीं होता, क्योंकि जनरली क्या जिस कैटेगरी का पेशेंट आएगा उसके हिसाब से फिर ये आता है। यहाँ पे pre determined list prepared by nursing station, pre determined list होती है कि हाँ ये तो जनरल टैबलेट्स हैं, ये तो हमको ला के दो ही दो, इसका तो पेशेंट आता ही रहता है। क्लियर है बातें? तो दो कैटेगरी होगी हमारे पास, क्लियर है? रिवाइज करेंगे फटाफट। दो कैटेगरी कौन कौन सी हो गई? एक फ्लोर स्टॉक सिस्टम और एक इंडिविजुअल प्रिस्क्रिप्शन ऑर्डर वाला था, याद आ गया? ठीक है, अब चलते हैं तीसरी कैटेगरी में, combination of individual and floor stock system. इन दोनों का combination, combination of individual and floor stock system, ऊपर के दोनों का। तो यहां पर क्या कर रहा है, फॉलिंग इनटू दिस कैटेगरी, इस कैटेगरी में कौन कौन है, वो सारे हॉस्पिटल हैं विच यूज द, जो यूज करते हैं इंडिविजुअल प्रिस्क्रिप्शन और मेडिकेशन ऑर्डर, जो इंडिविजुअली मतलब वो तरीका भी फॉलो होता है, डॉक्टर ने लिख दिया जाओ दवाइयां ले आओ अपनी कहीं से भी, ठीक है। साथ साथ में एज देयर प्राइमरी मीन्स, मतलब मेन जो उनका तरीका है वो तो यही है, डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन लिख देगा जाओ अब ले आओ जाके, ठीक है, चाहे हॉस्पिटल की फार्मेसी से ले आओ चाहे बाहर की फार्मेसी से ले आओ, लेकिन, लेकिन but also utilise the limited floor stock, floor stock method भी अपनाता है लेकिन बहुत ही लिमिटेड, बहुत ज्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा, ठीक है। This combination system is probably the most commonly used in hospitals today, आजकल सबसे ज्यादा यही इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। And is modified the use of unit dose medication, ठीक है। अब आगे जाके क्या हो गया, यूनिट डोज मेडिकेशन है, ठीक है ना। ये यूनिट डोज मेडिकेशन का क्या एक तरह से हम कह सकते हैं कि आगे जाके उसको क्या कर रहा है, मॉडिफाई करेगा। तो आजकल सबसे ज्यादा हॉस्पिटल में ये इस्तेमाल हो रहा है। And is modified the use of unit dose medication, जो यूनिट डोज मेडिकेशन है उसको ये क्या कर देता है, हल्का सा मॉडिफाई कर देता है। दोनों का कॉम्बिनेशन आ गया है, ठीक है ना, यूनिट डोज कॉम्बिनेशन जो अभी हम आगे पढ़ेंगे। बात समझ में आ रही है? तो सिंपल से याद रखेंगे, कॉम्बिनेशन ऑफ, uh, इंडिविजुअल और फ्लोर स्टॉक सिस्टम जब आएगा, मान लो तीन या पांच, पांच नंबर में आ गया सपोज, तो वहां पर तुम ये देखो बच्चा गलती क्या करता है, मैं बता दूं, यहां पर ये आ गया इंडिविजुअल और फ्लोर स्टॉक सिस्टम कंबाइंड वाला, बच्चे ने कहा सर ने तो दो ही लाइनें लिखी थी, पांच नंबर में क्या लिखे? अरे भैया इंडिविजुअल वाले का लिखो ना जो ऊपर लिखा हुआ है, और जो स्टॉक सिस्टम है उसका लिखो। पांच नंबर का है ना, तो इसको अलग एक्सप्लेन करो, इसको अलग एक्सप्लेन करो, और फिर लास्ट में लिखो कि इन दोनों का मिला जुला कंबाइंड वाले में इस्तेमाल होता है, तब पूरा एक्सप्लेन करना पड़ेगा। बात आगे समझ में, बच्चा यहाँ गलती करता है, बच्चा कहता है अरे सर ने दो ही लाइन लिखी है। क्लियर है बातें, बात समझ में आ रही है? Okay, now the last one is unit dose system. Unit dose system क्या है? The unit dose system of medication distribution is, uh, is a pharmacy coordinated method. यहां पर क्या है, फार्मेसी कोऑर्डिनेटेड, मतलब कि फार्मेसी का यहां पर रोल रहेगा, जहां पे दवाइयां जहां से आती हैं।
Method of dispensing and controlling medication in health care institution, यानी कि यहाँ पर सीधे सीधी बात क्या कह रहा है, unit dose system of medication distribution, sorry the unit dose system of medication distribution is a pharmacy coordinated. ये मेडिकेशन का डिस्ट्रीब्यूशन का सिस्टम है, ये फार्मेसी कोऑर्डिनेटेड होता है, ठीक है। Pharmacy coordinated method of dispensing and controlling medication, pharmacy के द्वारा डिस्पेंस किया जाएगा, कंट्रोल किया जाएगा इन हेल्थ केयर इंस्टीट्यूशन यानी कि हॉस्पिटल्स में। It is defined as those medication, definition ये आ गई, which are वो मेडिकेशन जो ऑर्डर किए जाते हैं, पैक किए जाते हैं, हैंडल किए जाते हैं और एडमिनिस्टर एडमिनिस्टर किए जाते हैं एंड चार्ज किए जाते हैं in multiples of single dose unit, यानी कि हम कहेंगे टेन कैप्सूल, तो एक कैप्सूल इंटू टेन, तो सिंगल डोज यूनिट, सिंपल सा फंडा है इसमें और कुछ है ही नहीं। सिंगल डोज यूनिट के मल्टीपल में एक टैबलेट है तो कितनी, सौ टैबलेट, पचास टैबलेट, बीस टैबलेट, है ना डॉक्टर, उसके आधार पर काम होता है यहाँ पर। तो ऑब्वियसली बात है दस टैबलेट बोलेगा तो पूरा एक पत्ता आ जाएगा उसमें, लेकिन हम उसको एक यूनिट के हिसाब से कंपेयर करके देख रहे हैं, ठीक है ना। Single dose unit containing a pre determined amount of drug. तो कहानी देखो बेटा यहाँ पे वही है, घूम फिर के लिखने का तरीका है। Those medication which are order, जो ऑर्डर की जाती हैं, पैक होती हैं, हैंडल की जाएँगी, एडमिनिस्टर की जाएँगी और चार्ज की जाएँगी multiples of single dose, single dose के मल्टीपल्स में, है ना, कि दस टैबलेट की बीस टैबलेट, तो सिंगल टैबलेट। और ये जो सिंगल डोज होती है ये pre determined amount of drug होता है, रेडीमेड बन के आ रहा है फैक्ट्री वगैरह से, तो प्री डिटरमाइंड है पहले से ही। तो हम लोग सिंगल डोज के आधार पर काम कर रहे हैं। मान लो कोई पेशेंट को दो टैबलेट चाहिए तो दो डोज, है ना, वन इंटू टू, इस तरीके से काम चलेगा यहाँ पर, ठीक है। A single unit package is one which contain one complete pharmaceutical dose. तो कह रहा है सिंगल यूनिट पैकेज क्या है, एक कंप्लीट फार्मास्यूटिकल डोज, एग्जांपल एक टैबलेट या एक कैप्सूल। कुछ नहीं है, बात घुमा दी गई है, अब बात समझ में आ गई होगी तुम लोगों को। बात घुमा करके लिखा भी हुआ है बुक्स वगैरह में ऐसे घुमा फिरा करके, तो हमको डेफिनेशन में ऐसे लिखना पड़ेगा कि जो ऑर्डर की जाती है, पैक की जाती है, तो हम सिंगल यूनिट के हिसाब से इसको काउंटिंग करते हैं बस। एडवांटेज क्या है, patient receive improve pharmaceutical service 24 hours a day and are charge for only those doses which are administered to them. यहां पर क्या है, एक तो 24 आवर सर्विस मिल रही है, ठीक है, ये भले इतना इंपॉर्टेंट ना हो, समझ में ना आ रहा हो। मेन चीज क्या है, जितना उसने डोज ली है, केवल है ना दो टैबलेट है तो दो ही टैबलेट का पैसा जाएगा, ये नहीं कि पूरा स्ट्रिप का पत्ता जा रहा है, ठीक है। All dose of medication required at nursing station are prepared by the pharmacy. जितनी डोज नर्सिंग स्टेशन में जाती है, मान लो किसी पेशेंट के लिए तीन डोज लिखी है, तो पहले से ही फार्मेसी में अच्छा तीन डोज हैं, तीन खुराक काट के बना करके फिर नर्सिंग स्टेशन में भेजी जाती हैं, ठीक है।
Allowing the nurse more time for direct patient care. इससे क्या होता है, पेशेंट को, नर्सेस को पेशेंट को केयर करने में ज़्यादा टाइम मिल जाता है, उनको टाइम काफ़ी फ्री रहता है, तो पेशेंट केयर में दे सकती हैं वो। Allows the pharmacist to interpret और check copy of physician original order. अब क्योंकि डोज फार्मेसी, फार्मासिस्ट बनाएगा तो प्रिस्क्रिप्शन ऑर्डर सीधा कहाँ जाता है, फार्मासिस्ट के पास जाएगा, तो वो उसको इंटरप्रेट करेगा, चेक कर सकता है फिजिशियन की कॉपी को कि कोई एरर तो नहीं है। Thus reduction the incidence of medication error, और इस हिसाब से मेडिकेशन एरर क्या हो जाते हैं, कम हो जाएंगे। Elimination excessive duplication of order, order का डुप्लीकेशन नहीं होगा कि एक आया फिर आ गया, ठीक है। And paper work at the nursing station and pharmacy, nursing station और फार्मेसी पे जो बहुत ज्यादा डुप्लीकेशन या पेपर वर्क का है, वर्कलोड है, वो कम हो जाएगा, क्योंकि डोज के हिसाब से चल रहे हैं। ये नहीं कि अच्छा पूरा पूरा दस पत्ते भेज दो, पहली स्लिप बनेगी दस पत्ते होगी, चार पत्ते वापस आ गए, फिर रिटर्निंग एक ऑर्डर आ रहा है, एक पेपर आ रहा है, चार पत्ते वापस हुए, पहले उसने सौ रुपए दिए थे, फिर मतलब पेपर वर्क बढ़ गया ऐसे केसेस में। यहाँ जितनी डोज थी उतनी गई, एक बार में पेपर वर्क खत्म। बात समझ में आ रही है? Improved overall drug control and drug use monitoring, है ना, कितना खुराक गई है, कितनी खाई है, वो पूरा कंट्रोल हो पाता है। अब ऐसे में दस पत्ते चले गए, कितने खाए कितने ने खाए, वो थोड़ा सा मुश्किल होता है, हो तो जाएगा लेकिन मुश्किल है। More accurate patient billing for drugs, अब पेशेंट की बिलिंग का ज्यादा एक्यूरेट है, अदरवाइज पहले क्या होगा जो अब तक था, मान लो डॉक्टर ने कहा लिख दो भैया ठीक है दस पत्ते चले गए, तुम्हें दस पत्ते दिए थे, तुमने तीन पत्ते लौटा दिए, तो वो क्या हौच पौच हो रहा है। यहां पर क्या है, ठीक है मोर एक्यूरेट, तीन खुराक दिए उसी का पैसा लगा, खेल खत्म। The elimination और मिनिमाइजेशन ऑफ ड्रग क्रेडिट्स, है ना, ड्रग का क्रेडिट का मिनिमाइजेशन, जैसे कि डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन लिख देता है, वही वाली कहानी सारी आ रही है कि ठीक है इनका ये सारी दवाइयां लिख के पहुंचाओ पेशेंट के पास, जो बचेंगी वापस हो जाएंगी, तो ड्रग का क्रेडिट, क्रेडिट हो गया, नहीं एक्स्ट्रा ड्रग आ गया, वो सब चीजें भी नहीं है यहां पर। अब greater control by pharmacist over pharmacy workload, अब पूरा का पूरा क्या फार्मासिस्ट कंट्रोल कर रहा है फार्मेसी वर्कलोड को और अपने स्टाफ की शेड्यूलिंग को अच्छे से वो कंट्रोल कर पाता है। और reduction in size of drug inventories located in patient care area, जहां पर पेशेंट रहते हैं, एडमिट है, वहां पर ड्रग की इन्वेंट्री कम हो जाती है, स्टॉक बहुत ज्यादा वहां पर करना नहीं पड़ता है। बात समझ में आ रही है? तो काफी सारे फायदे हैं किसके, यूनिट डोज सिस्टम के। क्लियर है? डिसएडवांटेज क्या है, ये टाइम कंज्यूमिंग होता है, किसके लिए, फार्मासिस्ट के लिए। एक एक इंडिविजुअल प्रिस्क्रिप्शन को उसे देखना है, पढ़ना है और फिर उसके हिसाब से ड्रग देना है, तो उसको हैंडल करना पड़ता है एक एक डोज को, तो टाइम कंज्यूमिंग हो गया। इंक्रीज स्टाफ, यहाँ पे स्टाफ थोड़ा बढ़ जाएगा, वो करेगा, लिख देगा ठीक है ये डोज बनाओ, एक स्टाफ डोज बना रहा है, एक स्टाफ आगे पहुंचा रहा है, तो थोड़ा सा टाइम बढ़ जाता है। फ्रीक्वेंट ऑर्डरिंग, अब मान लो अभी तीन डोज, फिर अगले दिन तीन डोज, फिर तीन डोज, तो लगातार ऑर्डर आते रहते हैं, तो ऑर्डर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे कि तीन तीन डोज करके आते रहेगा। पहले क्या था, पूरा पूरा चार पत्ते मंगा लिए। बात समझ में आ रही है? बातें सब जानते हो आप लोग, ठीक है, बस केवल यहाँ पे क्या थोड़ा टेक्निकल टर्म समझ रहे हो कि किस तरीके से क्या लिखना है। अब मेथड ऑफ डिस्पेंसिंग यूनिट, जो हमने मेथड ऑफ डिस्पेंसिंग यूनिट डोज है। जो यूनिट डोज है ना, उसके भी तरीके हैं, दो तरीके हैं फेमस। एक है centralise unit dose drug distribution system, कड, इसे कड बोल दो याद रखने के लिए, और एक है अपने पास डड, ठीक है, एक है कड और एक है डड। ओके, तो centralise unit dose drug distribution system में क्या आ जाएगा? All in patient drugs are dispensed, all in patient drugs, जितनी भी ड्रग्स होती हैं वो डिस्पेंस की जाती हैं यूनिट डोज में, and all the drugs are stored in central area, इसीलिए सेंट्रलाइज है। एक मेन फार्मेसी सेंटर में होगी, वहाँ पे होंगी सारी दवाइयाँ of the pharmacy and dispensed at the time dose is due to be given. उस समय दी जाएगी जिस समय डोज देना है। मान लो इवनिंग की डोज है तो इवनिंग में ही जाएगी दवा वहाँ पे फिर पेशेंट के पास। बात समझ में आ रही है? Drugs retransferred from the pharmacy to the indoor patient by medication cards, ठीक है ना, कार्ड्स होते हैं, मेडिकेशन कार्ड्स होते हैं, उसके अकॉर्डिंग ड्रग्स को क्या किया जाता है, ट्रांसफर किया जाता है पेशेंट के पास। क्लियर हो गया? डिसेंट्रलाइज, वो हो गया सेंट्रलाइज। एक मेन फार्मेसी कार्ड बना हुआ है, ये है, अच्छा इसकी ये खुराक बननी है, कार्ड के साथ पहुँचा दी वहाँ पे, फिर वो कार्ड आ जाएगा वापस, फिर अगला खुराक जो भी रहेगा उसके हिसाब से काम होता रहता है। अब ये है डिसेंट्रलाइज, ठीक है। This operate through the small satellite pharmacy located on each floor of the hospital. जैसे वहाँ पे स्टॉक कर लिया था स्टॉक वाले में, यहाँ पे छोटी-छोटी फार्मेसी अलग-अलग मंजिलों पर या वार्ड के बगल में खुली रहती हैं और उसके हिसाब से काम होगा। तो यहाँ पे सेम वही तरीका है, अलग-अलग छोटी-छोटी फार्मेसी होगी तो सैटेलाइट बोल दिया, सैटेलाइट छोटे-छोटे होते हैं, अलग-अलग सैटेलाइट होते हैं। क्लियर है? तो सैटेलाइट फार्मेसी की बात कर लें हम लोग, मतलब डिसेंट्रलाइज, यहाँ पर कोई एक मेन फार्मेसी नहीं होगी, हर किसी वार्ड के लिए एक अलग-अलग फार्मेसी रहती है। मैं फिर बता रहा हूँ, ये सारी कहानी कुछ बच्चे सोच रहे होंगे ऐसा कहाँ होता है, तो बहुत बड़े हॉस्पिटल में जाओ वहाँ मिलेगा, ठीक है। छोटे-छोटे हॉस्पिटल में ये सब चीजें नहीं मिलती हैं, छोटे वाले में सेंट्रलाइज वाला पार्ट मिलेगा। Now procedure, patient profile card, जो प्रोफाइल कार्ड होता है पेशेंट का, containing full date, disease diagnosis is prepared. Patient का एक प्रोफाइल कार्ड बन जाता है, क्या बीमारी है, किस डेट में आया है और क्या जाँच पड़ताल में निकला है वगैरह वगैरह। Prescription are sent directly to the pharmacist which are then entered in the patient profile card. वो जो प्रिस्क्रिप्शन है वो डायरेक्ट कहाँ जाता है, फार्मासिस्ट के पास जाता है और वो उसकी एंट्री उसके प्रोफाइल कार्ड में कर देता है। Pharmacist checks medication order, pharmacist फिर क्या करता है, मेडिकेशन ऑर्डर को चेक करता है। Patient profile card and prescription order is filled by pharmacy technician, ठीक है ना। फिर patient profile card and the prescription order उसको फिल किया जाता है फार्मेसी या फार्मेसी टेक्नीशियन जो फार्मासिस्ट है उनके द्वारा एक तरह से क्या किया है, दवाइयों को तैयार कर दिया जा रहा है। The nurses administer the drugs and make the entry in the in their record. और फाइनली ये जो तैयार कर दी गई मेडिसिन पहुँचा दी गई है, अब नर्सेस उनको दे देंगी पेशेंट को और वो रिकॉर्ड मेंटेन करेंगी कि हमने ये दवाई दे दी है। क्लियर है? तो ये इसका प्रोसीजर हो गया। तो ये मेरे पास In-patient की कहानी खत्म हो गई है। In-patient का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया।
क्लियर है? ठीक है। In-patient कुछ नहीं, अभी तुम लोग सोचोगे ना अरे यार क्या था ये तो हम जानते थे, सब जानते हो, बस किस क्वेश्चन में किसका आंसर लिखना, बस ये थोड़ा सा दिमाग में रख लेना है। मैं फिर कह रहा हूं बेटा, hospital pharmacy हो गया या आ, वो कम्युनिटी फार्मेसी हो गया, उसके बारे में तुम्हें पता सब कुछ है, है ना, जानते सब कुछ है, लेकिन बस इतना हमें ध्यान रखना है किसके अंदर क्या रखना है, लिखना है, ये थोड़ा सा दिमाग में सेट कर लो तो पढ़ने की जरूरत नहीं है, मन से बना के भी लिख सकते हो इसको। लेकिन हाँ एक बार पढ़ जरूर लेना ताकि क्या पॉइंट देने हैं वो तुम लोगों को समझ में आ जाए। Out patient, out patient जो बाहर से आया है, तो out patient refer to the patient that do not occupy bed. वो पेशेंट जिन्होंने बेड नहीं घेरा हुआ है, मतलब एडमिट नहीं है हॉस्पिटल के अंदर, और इन क्लिनिक या क्लिनिक के अंदर एडमिट नहीं है, या किसी हेल्थ सेंटर में एडमिट नहीं है, या किसी दूसरे प्लेस जहां पर हेल्थ केयर सर्विसेज दी जाती है, ऐसे कहीं पे अगर कोई एडमिट नहीं है तो उसको हम लोग ऐसे पेशेंट, जो पेशेंट आया दवाई ली चला गया, उसको हम कहते हैं Out Patient। तो वो क्या कर रहा है, कहीं पे एडमिट तो नहीं है, but utilise the service offer, services of offer by it, लेकिन हॉस्पिटल के द्वारा जो सर्विस दी जा रही है उसका वो यूटिलाइज करता है, उसको वो यूज करता है। No medicament should be issued without the prescription. यहां पर जब तक कि प्रिस्क्रिप्शन नहीं होगा तब तक मेडिकेशन नहीं दिया जाएगा। In short form the out patient department is called OPD, है ना, ओपीडी, ओपीडी बोलते हैं, ओपीडी कहाँ है? Out patient department, जहां पर क्या होता है डॉक्टर आके अलग से बैठेंगे तो बाहर के लोग आते हैं, वहां से फिर वहीं दवा लेते हैं, डॉक्टर से मिलते हैं, डॉक्टर पर्चा लिखेगा, बगल में फार्मेसी होती है, दवा लेते हैं और निकल जाते हैं। After the issue has been made, जब दवाई इशू हो जाती है, प्रिस्क्रिप्शन मिल जाता है, तो quantity supplied must be recorded. जो दवाई उनको इशू करी गई है उसका जो सप्लाई है उसको रिकॉर्ड किया जाता है। नॉर्मल सी चीज़ है, ऑब्वियसली, ऑब्वियसली बात है, ये काम तो फार्मेसी में किया जाएगा, बट केवल डेफिनेशन समझना तो ये भी तुम्हें समझ में आता है। मेरे ख्याल कुछ बच्चे कहेंगे सर ये तो हमें ऐसे ही पता है, तो बिल्कुल सही है बेटा, तुमको पता होगा, कोई दोहराए वाली बात नहीं है, ठीक है, पता है तो वेरी गुड, बस एक बार एक बार ही पढ़ लो, दिमाग में सेट कर लो, फिर मत पढ़ना, केवल क्वेश्चन जो इसके भेजूंगा मैं ऐप में, उनको लगा लेना है, काम हो जाएगा। कैटेगरी क्या है देख लें, और Out Patient किस किस टाइप के हो सकते हैं, इमरजेंसी वाले, एक्सीडेंट वाले, एकदम अटैक पड़ गया किसी को, इमरजेंसी वाले वो आ गए। टर्सरी केयर, किसी ने रेफर कर दिया, डॉक्टर ने कहा अच्छा तुमको थोड़ा सा एक काम करो, तुमको पेट की दिक्कत है, तुम किसी गैस्ट्रो पर जाके एंडोस्कोपी वगैरह करा लाओ, तो रेफर कर दिया कहीं पर। प्राइमरी केयर, रोज वाले, सर्दी खांसी जुकाम बुखार गए, सबसे ज्यादा यही होते हैं, इनको एम्बुलेटरी बोल देते हैं। ये दोनों ही कहीं ना कहीं किसकी कैटेगरी में आ जाते हैं, एम्बुलेटरी। एम्बुलेटरी मतलब, एम्बुलेटरी मतलब जो मूव कर सकते हैं, घूम फिर सकते हैं, एम्बुलेटरी पेशेंट। तो इमरजेंसी पेशेंट, उसकी definition, a person given emergency और accidental care for condition which require immediate medical, जिसमें तुरंत तुरंत मेडिकल एक्शन चाहिए। The patient suffer from serious health condition, या कोई बहुत ज्यादा सीरियस हेल्थ कंडीशन आ गई है, ठीक है। Tertiary care, the patient is directed to out patient department, patient को भेजा जा रहा है Out Patient department में by his attending medical practitioner. जो मेडिकल प्रैक्टिशनर उसको देख रहा था उसने कहा भैया ऐसा है, तुमको दिक्कत है, तुम जाके कहीं अपनी आंखें चेक करा लो, ठीक है ना, सर में दर्द है, आंखें चेक करा लो, तो वो भेज रहा है कहीं पे किसी दूसरी ओपीडी में, ठीक है। For specific treatment other than emergency treatment, यहाँ पे इमरजेंसी नहीं है। और primary care, primary care is provided in majority cases, सर्दी खांसी जुकाम बुखार जो भी है सब, ठीक है ना। Most primary care used by patient who are ambulatory, that is are able to move about freely, आराम से मूव कर सकते हैं, इन्हें छोटी मोटी दिक्कत है उसके लिए जाते हैं और लेके आ जाते हैं। तो हम लोग और भी अलग अलग तरीके से हम लोग इसको कैटेगराइज करते हैं। इसमें ना तीन कैटेगरी ऐसी हैं, कुछ लोग स्पेशल कैटेगरी, मतलब इसमें डिवाइड करने कई सारे हैं। आ, जो अपना ओपीडी वाले पेशेंट होते हैं ना, इन तीन के अलावा और तरीके से भी डिवाइड किया जाता है। मैंने इस तीन तरीके से कर दिया, किसी को और तरीके से पसंद है तो उसके तरीके से लिखे। बात समझ में आ गई? ओके, नेक्स्ट आते हैं हम लोग location of out patient dispensing. Location की बात करें, it should be located on the ground floor. Obviously बात है, जो बाहर का पेशेंट आ रहा है तो उसे ग्राउंड फ्लोर पर रखेंगे और थोड़ा सा अलग रखेंगे जिससे कि वो हॉस्पिटल के अंदर ना जाए। तो दो चीजें होंगी, बाहर से अगर जूते चप्पल से गंदे हैं तो हॉस्पिटल में गंदगी नहीं आएगी, प्लस अगर हॉस्पिटल में कोई बीमारी है तो उसको नहीं लगेगी। The out patient dispensing area should be provide with proper sitting arrangement, बैठने की व्यवस्था प्रॉपर होनी चाहिए। अब कहोगे सर ये कौन सी बताने की बात है, <laughs> ठीक है। The pharmacy receive its supplies from from medical stores weekly but emergency supplies can be obtained at any time. Pharmacy में क्या है, जो ओपीडी होती है, Out patient डिपार्टमेंट की फार्मेसी होती है, वीकली उसको अपना क्या कहते हैं सप्लाई मिलती रहनी चाहिए। और अगर कोई ओपीडी में इमरजेंसी केस आ गया है तो वो तुरंत तुरंत और क्विक अपनी सप्लाई को लेकर आ सकती है, सप्लाई मतलब मेडिसिन को लेकर आ सकती है। तो एक आउट पेशेंट एक्टिविटी चार्ट की बात कर लें तो देखो क्या होता है यहाँ पर, ठीक है। drug distribution की बात करें तो यहाँ पर यही होता है, डॉक्टर के द्वारा पर्चा लिखा जाएगा, रिसीव्ड बाय फार्मासिस्ट, पर्चा फार्मासिस्ट के पास गया, फिलिंग ऑफ प्रिस्क्रिप्शन, प्रिस्क्रिप्शन पूरा फिल करेगा वो, ठीक, फिल का मतलब है लिख लेगा अपने पास कि क्या क्या उसको दिया जा रहा है। डिस्पेंस टू पेशेंट, देखो फिलिंग ऑफ प्रिस्क्रिप्शन में क्या है, सिलेक्शन, लेबलिंग और प्राइसिंग। फिलिंग ऑफ प्रिस्क्रिप्शन मतलब दवाइयां छांटेगा, लेबल करेगा कौन कौन सी है और प्राइस लगा देगा उसका। फिर क्या कर देगा, पेशेंट को डिस्पेंस कर देगा, दे देगा। अब आगे आए, उसके बाद जब पेशेंट को देने के बाद अगर हम बात करें तो रिसिप्ट ऑफ पेमेंट, पेमेंट आएगा या तो फ्री वाला होगा या कैश वाला होगा या चार्ज वाला होगा। स्टैटिस्टिक एंड रिपोर्ट, ठीक है ना, पेमेंट गया उसमें फ्री कैश चार्ज कैसा है उसके हिसाब से वो आगे चला जाएगा। और prescription file, regular prescription file या नारकोटिक प्रिस्क्रिप्शन फाइल, तो प्रिस्क्रिप्शन को फाइल कर दिया जाएगा। अगर नारकोटिक वाला है तो वो जो प्रिस्क्रिप्शन है नारकोटिक वाले में चढ़ा दिया जाएगा, या रेगुलर वाला है तो रेगुलर में रखा जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो इस तरीके से ये क्या है, अपनी एक्टिविटी है किसकी, आउट पेशेंट चार्ट, जो आउट पेशेंट एक्टिविटी होती है। अब out patient activity drug distribution for out patient अगर आ जाए तो यही सब बातें लिखनी है, ठीक है। जैसे drug distribution for out patient, तो यहाँ पे मैंने बहुत छोटा सा दे दिया है, no medicament should be issued without the prescription, बिना प्रिस्क्रिप्शन के कोई दवा नहीं दी जाएगी आउट पेशेंट को।
After the issue has been made the quantity supplied must be recorded. जो अगर दवा दे दी गई है तो कितनी क्वांटिटी दी गई है वो पक्का सा मेंटेन किया जाएगा। Medicine are given to the out patient from the pharmacy situated in the out patient block. और जो मेडिसिन दी जाएगी आउट पेशेंट को वो जो उसी फार्मेसी से दी जाएगी जो वहां पर अवेलेबल है, किसी दूसरी फार्मेसी से नहीं दी जाएगी। बात समझ में आ रही है? तो इसी को तुम लोग थोड़ा सा और लंबा चौड़ा कैसे लिख सकते हो कि पेशेंट आएगा, इसको है ना, drug distribution के केस में हम लोग क्या कर सकते हैं, पेशेंट आया, अपने आप को रजिस्टर कराया, नाम पता सब लिखवाया, पर्चा बना, फिर वो डॉक्टर के पास गया, पूरा सीक्वेंस बना देंगे उसको, और लास्ट में आकर के ये बिलिंग वाला और फिर उसको रिकॉर्ड कर लेता है फार्मासिस्ट, ये सब आके मेंशन कर देंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से जो drug distribution है फॉर आउट पेशेंट वो हमारा कवर अप हो जाता है। क्लियर है बातें? जनरल चीजें हैं बेटा, यहाँ पे कुछ खास नहीं था पढ़ने के लिए, ठीक है। इसको मन से बना के भी लिख सकते हो। और ये लेक्चर अपना खत्म, ठीक है। तो छोटा ही लेक्चर था, बहुत बड़ा लेक्चर नहीं था और बेसिक सा लेक्चर था ये, ठीक है। तो बेटा करना क्या है, बस इस ये इनको तो एक बार पढ़ लेना, बाद में जो दूसरे टॉपिक्स हैं, जो टफ टॉपिक है उनको रिवाइज करते रहना, पढ़ते रहना है, ठीक है ना। पीडीएफ का लिंक इसमें वीडियो के नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है, ठीक है। ऐप का यूज कर सकते हो बेटा, अगर आपको लगता है कि पूरा सब सारी चीज़ें सीक्वेंस में मिल जाएं, एक एक चीज़ मिल जाए, क्वेश्चन आंसर एमसीक्यू वगैरह, तो आप ऐप का यूज कर सकते हो। अदरवाइज नोट्स और वीडियो सारे यूट्यूब पर अवेलेबल हैं। मेन काम जो आपको करना है वो पढ़ना है और रिवाइज करना है। ओके, पढ़ोगे ना? Good, all the best.